स्वागते दोस्तों आपका इस वीडियो में जहां मैं अन्बॉक्सिंग और रिव्यू करूंगा एज मीटर मॉस्कीटो रैकेट की जिसे हम मच्छर का बैट कहते हैं यह मैंने अमेसॉन से पर्चीस किया है साड़े 400 रुपय का यह 400 से लेकर 500 के बीच में बिक रहा होता है यह इसका बिल लगा हुआ है यहां पर मैंने अपनी डीटेल्स को मार्क कर दिया है और यह इंदौर से जो है शिप किया गया है मैंने अभी पर्चीस किया है इसे चलिए इसे ओपन करके देखते हैं अंदर क्य क्या है और क्या यह खरीदने लायक है चलिए ओपन करते हैं जैसा कि मैं बॉक्स के बारे में बता रहा था बॉक्स ठीक ठाक है यहां से थोड़ा सा दब गया है तो मैं उमीद करता हूं कि मेरा रैकेट डैमेज नहुआ हो इस सैलर को थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए प्ल जैसा कि आप देख पा रहे होंगे मैंने अपने गलव्स पहने हुए हैं मच्छर का रैकेट काफी ज्यादा पावरफुल होता है उसमें 3-4000 वोल्टिज बन रहा होता है तो आप भी मच्छर का रैकेट हैंडल करने से पहले प्रिकॉशन्स लें तो यह हमारा उपन हो गया दिसनाचे दूहित वह देख लेते हैं कुछ और तो नहीं कुछ नहीं है अब jego site रेता हो रहा हमारा मच्छर का बाट तो यह एजमी मीटर ब्रैंड का है एजमीटर कंपनी का है home appliances जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसके अंदर एक पेपर भी मिल रहा है चलिए ओबन करके देखते हैं दिखने में तो यह अच्छा लग रहा है कलर भी अच्छा है सबसे पहले इसमें एक पेपर है बदाई हो आप इस सब्ता के बागिशारीक टहाग है देखिए यह इस पेपर मिला है इसके साथ लेकिन यह बहुत ही गलत चीज है क्योंकि Amazon पर मैंने इसको रिव्यू पढ़कर परचेस किया खरीदा तो अगर सेलर 30 रुपए दे रहा है जो तो वह सारी रिव्यू पर मुझे भरोसा नहीं होगा वह रिव्यू सारी गलत हो सकते हैं क्योंकि किसी भी कस्टमर को 30 रुपए के लालच में उसने 5 स्टार रिव्यू दे दिया तो Amazon को इस तरह का चीजे नहीं करना चाहिए इस तरह के सेलर्स को आपको नहीं बेजने देन चाहिए यह बहुत ही बहुत गलत है यह यह कस्टमर के लिए तो इस यह सबसे बहुत गंदा लगा मुझे यह सब इसे साइड में रखते हैं देखते हैं आगे क्या है हमारे पास इंदर से एक रैकेट है और मैं चैसे देख पा रहा हूँ चार्जिं केबल है यह एक बैग है अच्छा है प्लास्टिक का है वैसे शायद जादा ना चले लेकिन ठीक है इसको साइड में रख देता है अब देखते हैं रैकेट को सबसे पहली चीज जो नजर मुझे आई व इसको बता नहीं और यह भी कोई ब्रैंडिंग नहीं है सिर्फ एक पेपर का स्टिकर लगा हुआ है और मैंने चेक किया तो यह जो रैकेट है यह इनका नहीं है यह रैकेट एक चाइनीज रैकेट है जो रॉकलाइट नाम की कमपनी मैं फोटो एड कर रहा हूं गलत चीज है जो यह कर रहे हैं पहले चीज मैंने आपको बता दी कि 5-star review के बतले पैसे दे रहे हैं तो सारी reviews पैसे आपका भरोसा उठ जाता है और फिर इस तरह की ब्रैंडिंग आप कीजिए ब्रैंडिंग लेकिन आप इसे देशवासियों के साथ ऐसा गलत नहीं यह made in India है जबकि आप गूगल सर्च करेंगे रॉकलेट तो आपको पता चलेगा यह made in China रॉकलेट चाइनीज कंपनी है तो बहुत मुझे बुरा लगा यह समझके सुनकर यह charging cable है बहुत ज्यादा लंबी तो नहीं लग रही है मुझे बट काम हो जाएगा करके देखते हैं यह एक फूट से थोड़ी सी ज्यादा है डेड़ फूट आप कह सकते हैं इसे तो यह charging cable है यह इसके बेस में कहीं पर लगती है जी हां यह रहा यहां पर यहां पर फिट हो जाती है और सीधे आपको इसको वाल प्लग में लगाना है जिससे यह charging शुरू हो जाती है जैसा कि आप देख सकते हैं यह charging cable यहां पर लगती है और इसे सीधे दीवार के प्लग में लगा सकते है अप इलेक्ट्रिकल प्लग में जिससे चार्ज उनाशुरू हो जाएगा यहां पर charging light भी है थोड़ा सा इसमें ध्यान रखना होता है क्योंकि यहां पर सीधे इलेक्ट्रिकल करेंट आ रहा होगा तो आप जब भी इसे charging पर लगाएं तो थोड़ा सा सावधानी के साथ लगए अगर आप यहां पर हाथ लगाते हैं तो आपको करेंट लग सकता है तो थोड़ा सा ये सावधानी के साथ ही use करना होता है इस तरह के circuits को जिसमें सीधे charging हो और जैसे कि मैंने बताई यह चाइनीज राकेट है तो थोड़ा सा एतियात के साथ आप यूज करें सावधानी के साथ बाकी जैसे हर राकेट में होता है यहां पर एक बटन है जिसको दबाते ही आप पावर दे सकते हैं मैश को इसमें पावर आ गया होगा इसलिए मैंने लेकिन बहुत कम भी नहीं है एक आवरेज जो मच्छर का राकेट होता है उतनी ही आवाज है लेकिन मैंने पैसे इसके काफी जाता दिये मैंने साड़े चार सो रुपए इसके दी है और यह ब्रैंड ने काफी दिखा रखा था कि इसमें बहुत पावर है वगेरा वगेरा जो की गलत है यह भी एक चाइनीज राकेट है बैस इसकी कॉलिटी थोड़ी सी प्लास्टिक के अची है लेकिन उसके लिए साड़े चार सो रुपए देना मझे सही नहीं लगा नहीं लगता तो यह है यहां पर एक टॉर्च भी है टॉर्च लाइट है दिखते है कितनी रॉष्णी तो नहीं है और लेकिन हा रात में आपको थोड़ा बहुत इससे दिख जाएगा बहुत जादा इसमें रॉष्णी नहीं है लेकिन एक फीचर है ज़रूर इसमें बटन ठीक है बटन की क्वालिटी में कोई कमी नहीं लग रही है तोड़ा टाइट है बाकि यह चाइनीज रैकेट के साफ से ठीक है यह लेकिन इसे बताया इंडियन गया है जो की जो की मुझे बहुत बंता लगा और इस तरह से पबलिक को फाइस्टार रिव्यू के बदले पैसे बाटना ताकि हर कोई आपके फाइस्टार रिव्यूज दे तो यह बहुत ही बुरा है इसे सारा विश्वास खतम हो जाता है ब्रैंड के उपर और यह स्टिकर निकल जाएगा जो कि हम यहीं से पकड़ रहे होते हैं इसे फेक पेपर का स्टिकर है लेकिन फिर भी मैं यूज करता हूँ इसे देखते हैं इसका लॉंग टर्म रिव्यू भी मैं बनाऊंगा कि लं आप देख पारे होंगे बटन इधर है जो सीधे हाथ से यूज करता है उसके लिए टॉट्च सामने होनी चाहिए ताकि मैं मचल को देख सकूँ लेकिन बटन यहां नहीं है बटन इस साइट दे हुआ है पता नहीं ऐसा क्यों गुनाया है जो उल्टे हाथ से यूज करता है उसके लिए ठीक है लेकिन जो सीधे हाथ से यूज करता है उसको थोड़ी सी दिक्कत आने वाली है पता नहीं यह क्यों इस तरह का चाइनीज प्रोड़क्ट है देखिए अभी सिर्फ मेरा हलका सा हाथ लग गया उससे इस तरह से हुआ इसलिए मैंने ग्लाउस पहने हुआ दो तीन चीज़ें जैसे मैंने आपको बताई एक तो सबसे पहला ही जो हमने खोल के देखा दूसरा यह एक दूसरी कंपनी का है रॉकलाइट का प्रोड़क्ट है यह जो की मार्केट में भी अविलेबल है लेकिन यह लोग इसे अपना बता कर बेच रहें तो यह सब छोट चारसो पांसो रुपए देना वरत है इसके ऊपर वार्रेंटी भी आती है अगर हमारा वार्रेंटी प tired में खराब होता है तो देखते हैं वार्रेंटी का किया रिस्वान्स होता है सेल बतार का इस तरह से वह इसको रिपार करवाता है क्या करता है लिकिए यहां से यह जा अभी हो रहा है शायद सेलर ने कुछ टेप लगा कि इसको चिपकाया होगा आप शायद देख पा रहे होंगे तो यह सब घलत है अगर कोई हम कस्टोमर इतना पैसा दे रहा है चुकि मार्केट में यह सब चीजें 200 रुपए में आराम से मिल जाएगा शायद तो मुझे क्वा चाहिए जो कि नहीं मिल रहा है और ब्रैंड पर से भी भरोसा हट जाता है चैकि ब्रैंड इस तरह के स्टिकर लगा रहा है जो सीधे नहीं लग सकते जो स्टिकर सीधे नहीं लगा सकता यह ब्रैंड तो कैसे हम इस ब्रैंड कर बरोसा करें कोई टांगने का भी कुछ तो मुझे जब इसको ऐसी रखना होगा, तो धन्यवाद आपका इस वीडियो देखने के लिए, अगर आपको इस वीडियो पसंद आता है, तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए, शब्सक्राइब कीजिए, इसी तरह के और रेव्यूज देखने के लिए, धन्यवाद.